तो हम किदर फस गें तारड साब विस सारी पॉलिटेक्स में तो जो 75 साल से पाकस्तान की लडाई है कि हमने इंडिया को खिते का चौधरी नहीं बनने देना तो फिर वो इंडिया तो चौधरी बन गया जो कि लडाई तो यह थी पाकस्तान की स्टैबलेश्मेंट तो यह कहती और यह जो मोधी साब ने फुर्माया था कि आमने इनकी एकडी निकाल दी है उसकी उन्होंने रिजन्स क्या दी थी अबर आ रही है कि IMF जो असल में डिले कर रहा है उसकी वज़ा यह है कि पाकिस्तान पर प्रेशर डाला जा रहा है कि यह आप चाइना की तरफ जाना है तो उदर जाएं यह अमरीका की तरफ आएं क्योंकि यह एक बड़ी अजीब किसम की डिवेलप्मेंट है पाकिस्तान यह समझता है उन्होंने डिकलेर करके वाकाईदा कि हम आपको आइसोलेट करेंगे इंटरेशनली तो उन्होंने फिर स्टैप बाइस्टैप सबसे पहले आपका जो बड़ा आवा था उमत मुसलमा या आयमा यह सारा जो केम्यूनिटी का पहले सबसे पहले उन्हें वहां से बग डालते हैं, तो माम से बात करो जय हिन दोस्तो विलकम दूनों इंडिय दोस्तो जय सके अपने क्लिप में देखा पाग मेडिया डिस्केशन कर रहा है की अच से पास साल पहले मोधिस्थान को आइसोलेट कर जेंगे आज दो हम पूरा आइसोलेट होगे कोई हम से बात क वहाजार कंटेनर पोड में परा हुआ है, उस तो पाकिस्तानी मीडिया अपने ही सर्पीट रहे है, तो आई ये पाक मीडिया का और अग एक चर्शा सुनते, अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब कर देना, प्लीज ये है कि IMF जो असल में डिले कर रहा है, उसकी वज़ा ये है, कि पाकिस्तान पे प्रेशर डाला जा रहा है, कि यहां आप चाइना की तरफ जाना है, तो उदर जाएं, यहां अमरीका की तरफ आएं, क्योंकि ये एक बड़ी अजीब किसम की डिवेलप्मेंट है, पाकिस्तान आपको किस तरह लग रही है, और दूसरी तो इसलामबाद में, डौहर में, इम्रान कान के लोगों ने प्रोटेस्ट की है, कुछ बंदे जखमी हो गए, एक बंदा अपनी जान से चला गया है, तरफ साब ये तो मुलके अंदर अफरत अफरी है, IMF पैसे नहीं दे रहा है, कि अपनी साइड क्लियर करें, और आप ने जो बात की है, कि पाकिस्तान को आप कहा जाएगा, कि पहले पाकिस्तान-अमरीका कहता था, कि हम आपको वया फगानस्तान देखना चाहते है, आप कहते हैं, कि अमरीका वह वया इंडिया देखेगा, तो हम इसे तरह फस गया हैं अब हकीकते खुलती जा रही है फंडमेंटल दो चीजे में आपको बताना चाहूंगा जिसकी वज़ा है आज एक तो वज़ा यह भी बताना चाहूंगा कि फ्यूचर के अंदर अमेरिका पाकस्तान से डील करेगा तो हमेशा भारत को पूछ के करेगा यह भी मैं आपको बतान आपकी सर्वाइवल और ट्रक्की के लिए भारत के साथ रिलेशनिशिप ठीक करना इस मेंडिटोई आप सर्वाइव नहीं कर पाएंगे अमरीका फ्यूचर में आप से बात करेगा वाया इंडिया तो तो तरशा फिर यह तो जो पचेतर साल से पाकस्तान की लड़ाई है कि हमने इंडिया को खिते का चौधरी नहीं बनने देना तो फिर वो इंडिया तो चौधरी बन गया जो कि लड़ाई तो यही थी पाकस्तान की स्टैबलिश्मेंट तो यह कहती है कि इंडिया हमें बंगलादेश, निपाल, सिरी लंका, मालदीव, बुटान और अफगानस्का पाकस्तान में एक इंसिचूशन बताएं जो इंडिया इंसिचूट आफ टेक्नलोजी की टकर करो, एक बहुत आप मुझे यह बताएं कि आपका हर लीडर जिसके खुद बताएं बचे इंकि अलंदर में पड़ए है, वो कैते हैं लिसाब सारा पाकस्तान का उर्दू में चाहिए, अब किस तरह तरह तुसरी बाद अचाथ, भारत आप से सो साल आगे है, बगलादेश आप से पचास साल आगे है, आप अफगानस्तान है, आज पुछे किस तरह, अज पहुआ है, एक तो भारत को एकसेप्ट करें, रेलेशनिशेप लेट करें, जा के परीपाई जो पठाना आज तो तुसी भी साड़ेश जो ड़न देव, वसी मलन ने है, तो अपारन पालिसी बिनाते हैं और उसमें डिसीजन मेकिंग का जिन का रोल है, मैं समीता हूं के उन तो या फिर हम आपको बहुत बुरे तरीके से आइसलेट कर दें, यानि यह कोई ऐसी चीज नहीं थी कि जो आपको आचानक आप पर मसलत हो गई, या कहीं से आगई, बलके यह है उन्होंने डिक्लेयर करके, वाकाईदा कि हम आपको आइसलेट करेंगे, इंटरनेशनली तो उन्होंने फिर स्टेप बाई स्टेप सबसे पहले आपका जो बहुत बड़ा हावा था उम्मत मुसल्मा या आएमा या यह सारा जो केम्यूनिटी का, पहले सबसे पहले उन्होंने वहां से आपको नकाला और बहुत ही बेयाबरू करके नकाला, यानि जिस तरीके से पाकिस हैं इसी क्या गीदर सिंगी है हमारे पास इसा क्या खजाना है कि यह पूरी दुनिया सर जोड़के हमारे एक कंस्पिरेसी का इसा बन गई यह बिल्कुल इसी तरह होता है जैसे किसी एक फैमिली में एक कोई बैट गाहे नहीं चल सकते जिसपे आप हमें कसीटना चाहते हैं जब UAE ने जाके तो जमो कश्मीर में इंडिया के जिरे इंजाम की कोई अटेम्ट नहीं की आप ने जो है छोड़ें G20 को भी एक तरफ फैंक देते हैं अमीर मुलकों का किसा है आपने Global South में शामल होने की अटेम्ट क्या नहीं की आप क्या समयते हैं कि आपको कींग हैं ये को मुलिया दो रहा है तो आपको लोग आके जो है वो आपके पहूं पढ़ेंगे या आपको जनाब दर्खवास्तें देंगे कि जहाँ आए गलोबल सौथ की मीटिंग हो रही है तो हुजूर भी तश्रीव लाएं चुके करें कि ये ये के आलमी फोरूम है को इंडिया पाविस्तान का फोरूम नहीं है इंडिया चलो इसको लीड कर रहा है लेकिन आप उसमें क्यों नहीं जा सकते थे इसलिए कि इंडिया उसको लीड कर रहा है अब किसमें जाएंगे जिसको इंडिया लीड नहीं करेगा इंडि इचली, स्पैन और पॉर्टगाल ने भी मान लिया कि हम यह जो ग्लोबल एजेंडा इंडिया का ग्लोबल साउथ को लेके हम उसे मुत्विक हैं चुक्छे हम खुद जो है वो डिस्क्रिमिनेशन का श्कार है आप किस-किस फोरम पर शामल जो है वो नहीं होंगे अब मुझे भी नहीं जाएंगे तो अब जाएंगे किसमें